How to change PayPal password without phone number and email ID. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपना पेपल का पासवर्ड को कैसे बदल सकते हैं बिना फ़ोन नंबर या फिर email ID के। वीडियो के साथ बने रहिएगा दोस्तों, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दीजिएगा। तो दोस्तों चलिए बिना देर के हुए शुरू करते हैं। और दोस्तों आपको बता दूं कि यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन लिंक आप चेकआउट कर सकते हैं। चलिए बिना देर के हुए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जब भी हम अपना पेपाल एप्लीकेशन खोल लेते हैं उसके बाद में यहाँ पे हमें ऑप्शन दिया जाता है फॉरगॉट पासवर्ड का, तो हमें इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। तो चलिए हम इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं। आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे हमें पासवर्ड रिकवरी का ऑप्शन दिया जाता है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे पासवर्ड रिकवरी में क्या करना है, हमें Email ID भर के नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे हमें कुछ सिक्योरिटी चैलेंज दिया जाता है, तो यहाँ पे आपको I am not a robot पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी यहाँ पे आपको मोटरसाइकिल सेलेक्ट कर लेना है। चलिए हम सेलेक्ट कर लेते हैं सारा स्क्वायर्स इसका। उसके बाद में यहाँ पे भी एक है, यहाँ पे भी एक है, वेरीफाई कर लेते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे हमें शायद और भी एक वेरीफाई करने के लिए कहा जाए, यहाँ पे बस, तो बस यहाँ पे है एक और यहाँ पे एक है और यहाँ पे सिर्फ दो ही है, तो यहाँ पे भी एक है, तो वेरीफाई कर लेते हैं इसे। तो यहाँ पे दोस्तों सिंपली आपको सिक्योरिटी वेरीफाई करना होता है कि आप रोबोट नहीं हो। तो यहाँ पे हमने वेरीफाई कर लिया है। उसके बाद में दोस्तों कुछ देर वेट कर लेते हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे देखिए हमें आ, अपना पासवर्ड चेंज करने के लिए मोबाइल नंबर सेलेक्ट करके या फिर Email ID सेलेक्ट करके बताया जा रहा है। यदि हम मोबाइल नंबर सेलेक्ट करेंगे आगे जाके ओटीपी रिसीव होगा, उसके बाद में फिर Email ID भी हमें वेरीफाई करना होता है। और दोस्तों यहाँ पे यदि हम Email ID सेलेक्ट करते हैं बाद में जाके मोबाइल नंबर भी हमें वेरीफाई करना होता है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको कोई भी एक दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने जैसे कि Email ID सेलेक्ट कर लिया। अभी मुझे Email ID में एक पासवर्ड रिसीव होगा, सिक्योरिटी कोड आपको भी रिसीव होगा। तो यहाँ पे मैं चेक कर लेता हूँ कि कौन सा है मेरा ये सिक्योरिटी कोड। अभी यहाँ पे दोस्तों मेरा सिक्योरिटी कोड आ चुका है जो कि eight zero four three zero seven, eight zero four three zero seven, eight zero four three zero seven. तो कंटिन्यू पे मैंने क्लिक किया। अभी कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में Email ID तो वेरीफाइड हो चुका है। अभी ये कह रहा है कि मोबाइल नंबर भी वेरीफाई कर लो। अभी दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये, ये या तो आप मोबाइल नंबर आप वेरीफाई कर सकते हो या फिर क्रेडिट कार्ड को वेरीफाई कर सकते हो। अभी दोस्तों यदि आपको मोबाइल नंबर भी आपके पास एक्टिव नहीं है तो वो केस में आप क्या करोगे? तो यहाँ पे एप्लीकेशन के ज़रिए से तो हमें कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया है। आपको क्या करना है, सिंपली आपको क्या करना है, आपको जाके पेपाल का customer care toll free number में कॉल करके कस्टमर केयर से बात करना है। उन्हें कहना है कि आप अपना मोबाइल लॉस्ट कर चुके हैं, Email ID के ज़रिए से या फिर क्रेडिट कार्ड नंबर के ज़रिए से मैं वेरीफाई करना चाहता हूँ, मेरा पासवर्ड चेंज करवा दीजिए। वो आपका पासवर्ड चेंज करवा देगा, ठीक है। तो यही एक लास्ट ऑप्शन है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.